सो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम ये रहता है कि उनका जो पेपर होता है ऑन टाइम नहीं होता। तो बोर्ड एग्जाम में हर चीज़ों को किस तरह से टाइम डिवाइड किया गया है इस साल इस साल के बोर्ड एग्जाम में, वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। तो अगर मैं question number one A and B की बात करूँ तो जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं वो उसके लिए हमें ट्वेंटी मिनट्स टाइम मिलने वाला है। Then इसके बाद मैं क्वेश्चन नंबर टू की बात करूँ तो क्वेश्चन नंबर टू में हमें पांच क्वेश्चन ऑफ टू मार्क्स और हर क्वेश्चन के लिए पांच मिनट, भाई इसी हिसाब से इसी स्पीड में आपको तैयारी करनी है और 25 मिनट्स हमें इसके लिए मिलने वाला है। Then इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करूं तो क्वेश्चन नंबर थ्री में फाइव क्वेश्चन ऑफ थ्री मार्क्स रहते हैं और हर क्वेश्चन को एट मिनट्स हमें मिलने वाला है और उसी एट मिनट्स में हमें कंप्लीट करेंगे तो हमारा पेपर ऑन टाइम होगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा जो होना चाहिए वो फोर्टी मिनट्स में कवर हो जाना चाहिए। इसके बाद मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर फोर जो वन क्वेश्चन ऑफ फाइव मार्क्स, तो ये होगा हमारा फिफ्टीन मिनट्स में। ओके, तो साइंस का पेपर इस तरह से होना चाहिए और लास्ट में जो 15 मिनट्स हमारे पास बचेगा उसमें हमें अपना पेपर क्या करना, पूरा का पूरा पेपर क्या कर लेना, चेक कर लेना है। तो भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट, अगर इस अकॉर्डिंग आपका पेपर नहीं हो रहा है तो समझ लो बोर्ड एग्जाम में आपका पेपर छूटने वाला है, क्योंकि इसी हिसाब से बोर्ड एग्जाम में टाइम को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है और इस साल का भी टाइम इसी तरह से किया गया है। तो मेरे ख्याल से चीजें समझ में, अगर और भी कोई डाउट है तो प्लीज कॉमेंट करके हमें बताओ। Thank you so much guys.